Hi everyone, welcome to my world of flowers and tarot. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब ठीक ही होंगे गाइस। तो आज की हमारी नई पिक कार्ड रीडिंग है, Kya Aap Abhi Kisi sajish ka shikar ban rahe हो? सच में किसी की साजिश का शिकार बन भी रहे हो या नहीं बन रहे हो, वही सब कुछ हम रीडिंग के थ्रू देखेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन पाइल रखी है, जिसमें फर्स्ट पाइल है white crystal stone, second pile है ऑरेंज स्टोन, थर्ड पाइल है ब्लू स्टोन। ये तीनों पाइल के ऊपर आपको मेडिटेट करते हुए अपनी एक पाइल चूज़ करनी है। जिनको पाइल चूज़ करने में परेशानी आ रही है वो पहले ध्यान से ये तीनों पाइल देख लीजिए, फिर अपनी आंखें बंद करिए और इंट्यूशन से देखने की कोशिश कीजिए। ये तीनों पाइल में से आपको कौन सी एक पाइल दिखाई देती है वही आपकी पाइल रहेगी। ये एक जनरल रीडिंग है, सभी बातें सभी के साथ Rasonate नहीं करेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइम स्टैम्प दे रही हूँ, वहाँ जाकर आप अपनी पाइल देख सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। आपके लिए आगे कुछ सरप्राइज आ रहा है, इसका भी आप इंतज़ार कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस। हाय एवरीवन, अब जिस किसी ने पाइल वन चूज़ की है वाइट क्रिस्टल स्टोन, तो चलिए देख लेते हैं कि Kya Abhi आपके लिए कोई साज आप साजिश का शिकार बन रहे हो। यूनिवर्स डिवाइन पाइल वन जिस किसी ने भी चूज़ की है, बताइए क्या वो अभी साजिश का शिकार बन रहे हैं। Universe divine pile one, devil. Universe divine pile one, five of wands, the fool, two of swords, the moon, three of cup, eight of cup, two of pentacle, seven of swords, temperance. Bottom of the deck हमारे पास है the sun. Very nice energy. Sun की एनर्जी आ गई है, मतलब कुछ ना कुछ तो है। यहाँ से देखते हैं Time for a nap, happy happy, bye, unfinished symphony. Bottom of the deck हमारे पास है सोलमेट्स। यहाँ आपकी जिस तरह के कार्ड आए हैं जिसमें सॉर्ट की एनर्जी बहुत ज़्यादा परमानेंट है, इसका मतलब ये होता है seven plus two nine of sword, बहुत ज़्यादा एक परेशानी से जूझ रहा इंसान जो आप हो। आप दुखी हो, कभी-कभी रो भी रहे हो, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है। आप पीछे मुड़ के देखते हो तो बहुत ज़्यादा दुख और परेशानी ही दिखती है। आगे भी चलने की कोशिश कर रहे हो लेकिन आगे भी आपको रास्ता नज़र नहीं आ रहा है। आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहने की कोशिश करने की कोशिश आपकी हर तरीके से लगातार हो रही है, लेकिन वो पॉजिटिविटी में तब्दील होती ही नहीं है और, और ज़्यादा नेगेटिविटी में चली जा रही है, जिसके चलते आपको नहीं समझ में आ रहा है कि मैं क्या करूँ। अभी मैं आपकी एनर्जी ही बताऊंगी जिससे आपको पता चलेगा कि ये आपकी रीडिंग है भी या नहीं। तो यहाँ मैंने आपको कहा कि आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी में रहना चाहते हो, डेफिनेटली और हंड्रेड परसेंट चाहते हो, लेकिन यहाँ आप पॉजिटिव रह नहीं पा रहे हो और बार-बार नेगेटिविटी की ओर आगे बढ़ रहे हो। आप एक पॉजिटिव रास्ते के ऊपर ही चलना चाहते हो, पॉजिटिव आपके जीवन में सब कुछ आपको चाहिए, लेकिन पॉजिटिव कुछ बन नहीं रहा है, जिसके चलते आपको नेगेटिविटी घेर भी रही है और आपके जीवन में सिचुएशन के ज़रिए, चीज़ों के ज़रिए, लोगों के ज़रिए नेगेटिविटी आ भी रही है। आपका लोगों के साथ अंडरस्टैंडिंग नेचर बेटर है, बहुत अच्छा है, लेकिन आपको लोगों से जो एक्सेप्टेशन है वो पूरी होती नहीं है। यहाँ आपकी नेगेटिव कर्मा की साइकिल बरकरार बनी हुई है, जिसके चलते आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहने की कोशिश आपकी लगातार हो रही है, फिर भी आप पॉजिटिव नहीं हो पा रहे हो। ये जो हैप्पी हैप्पी कार्ड है वो आपका है। आप बहुत ज़्यादा हैप्पी और खुश रहने की कोशिश करने वाले एक जिंदा दिल इंसान हो, जिनको अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा खुशियाँ चाहिए, बहुत ज़्यादा आसपास की चीज़ों में, वातावरणों में भी एक खुशियाँ और पॉजिटिविटी से भरी होनी चाहिए। इस तरह का आपका एक सोच भी है और आपका नेचर भी है। लेकिन आपको अभी आपका वक्त और समय, परिस्थितियाँ सपोर्ट नहीं करने की वजह से आपके जीवन में अभी नेगेटिव परिस्थितियाँ ही बन रही है। चाहे आप यहाँ खुद को ही पूछ रहे हो कि मैं अपने जीवन में पॉजिटिविटी चाहता हूँ, खुशियाँ चाहता हूँ, मैं अपने तरीके से हंड्रेड परसेंट कोशिश भी कर रहा हूँ, तो मेरे जीवन में सब कुछ बढ़िया ही होना चाहिए, लेकिन कुछ बढ़िया हो नहीं रहा है। इस वजह से आप अपने आप से ही पूछ रहे हो क्यों बढ़िया नहीं हो रहा है, क्यों अच्छा नहीं हो रहा है, क्यों मेरे जीवन में परेशानी आ रही है, क्यों मेरे जीवन में बार बार तब्दीली आ रही है, क्यों मेरे जीवन में परिवर्तन आ रहा है, क्यों बार बार मेरी Situation बदल रही है, क्यों बार बार Situation जो बदल रही है उसमें दुख ही क्यों है, परेशानियां ही क्यों है, दिक्कतों का सामना ही क्यों मैं कर रहा हूँ। इस तरह की आपकी सोच बन रही है। यहाँ हमारा सवाल है कि Kya Aap Abhi Kisi sajish ka shikar ban rahe हो? यहाँ मैं जिस तरह के आपके कार्ड बने हुए हैं, इस वजह से मैं यहाँ यही कहूँगी कि आपके जीवन में नेगेटिव कर्मा की साइकिल ही चल रही है, जिसके चलते आप बहुत अच्छा रहने की आपकी एक सोच है और सच में आपकी बहुत खूबसूरत और बड़ी सोच रखने वाले आप इंसान हो। चाहे आपके पास बहुत कम है, बहुत कुछ नहीं है, फिर भी आपको जीवन जीने का तरीका बहुत ही अलग है, डिफरेंट है, व्यवस्थित तरीके से जीना है, स्वच्छ और अच्छा जीवन जीना है, साफ सुथरा अपना दिल भी होना चाहिए, मन भी होना चाहिए और जीवन भी होना चाहिए। इस तरह की आपकी सोच है। इस वजह से यहाँ आपके लिए कोई साजिश करता हुआ मुझे नज़र नहीं आ रहा है। आप किसी भी साजिश का शिकार नहीं बने हुए हो। यहाँ आपके जीवन में नेगेटिव कर्मा की साइकिल बनी हुई है, वो जल्द ही ख़त्म हो जाएगी। हाँ, यहाँ कुछ प्रॉब्लम हो होती तो मैं ज़रूर कहती कि साजिश है, लेकिन यहाँ कोई भी साजिश नहीं नज़र आ रही है। यहाँ आप खुद के साथ ही मेंटली जूझ रहे हो, वो आपको भी पता है। बार बार आपकी सोच बदल रही है, बार बार आपकी सोच में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी भी आ रही है, पॉजिटिविटी भी आ रही है। यहाँ भी मून की एनर्जी, यहाँ भी मून, यहाँ भी मून की एनर्जी, तो बार बार नेगेटिविटी से घिरना। यहाँ आपके लिए मैं एक ही रेमेडीज़ बताऊंगी। आपके बर्थ चार्ट में मून की एनर्जी अभी कमज़ोर है, जिसके चलते आप नहीं भी चाहते हो फिर भी आप नेगेटिविटी में डूब जाते हो, यानी कि बहुत गहराई से नेगेटिविटी में चले जाते हो। वो आपके लिए ठीक नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा परेशान होना, बहुत ज़्यादा दुखी होना, मेंटली स्ट्रेस फील करना, ये आपके लिए नहीं है, क्योंकि आप बहुत ही पॉजिटिव इंसान हो। तो आपको इसको मेंटेन ज़रूर करना चाहिए और इसके लिए आपको हर रात को मून को, चंद्रदेव को याद करना है और उनको कहना है कि मेरी एनर्जी को पॉजिटिव रखिए और कंटिन्यूसली पॉजिटिव बनाते रहिए। और सुबह आपको सूर्यदेव को याद करते हुए कहना है, कहना है, हे सूर्यदेव, मेरी एनर्जी को पूरी तरीके से पॉजिटिव रखिए और पॉजिटिव बनाते रहिए और पूरी तरीके से मुझे पॉजिटिव एनर्जी में ही रखिए। चाहे मेरे जीवन में कितने भी परेशानियां आए, मैं अपने आप के लिए और मेरी फैमिली के लिए हमेशा पॉजिटिव रहूं, इस तरह से आपको कहना है, जिससे भगवान कटिबद्ध तरीके से आपके ऊपर फोकस भी कर रहे हैं, ध्यान भी दे रहे हैं। तो ये जो आप रेमेडीज़ करोगे जिससे बहुत ज़्यादा गहराई से नेगेटिविटी में चले जा रहे हो, उससे उभर पाओगे, बाहर निकल आओगे।
ये आपके लिए ज़रूरी है। यहाँ जो आपको लगता है कि ये सारे कार्ड नेगेटिव है, नहीं, ये नेगेटिव कार्ड नहीं है। आप जूझ रहे हो, आप बहुत ज़्यादा बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हो, आपके जीवन में आप कोशिश कर रहे हो, उसके बाद भी इवन आप बहुत ज़्यादा अपने तरीके से सब कुछ करने की कोशिश करने के बाद भी आपके जीवन में पॉसिबिलिटी नहीं बन रही है। वो आपके कारण नहीं है, वो आपकी वजह से नहीं है। यहाँ नेगेटिव कर्मा की साइकिल यही है कि आपको नेगेटिव लोग ही मिलेंगे अभी, और नेगेटिव लोगों का सामना आपको करना पड़ेगा, नेगेटिव सिचुएशनों का सामना करना पड़ेगा, नेगेटिव चीज़ें आपके जीवन में शामिल होगी। तो इससे, इसके साथ आपको लड़ना है, खुद को इससे बाहर निकालना है। तो यहाँ ये जो फाइव ऑफ वॉन्ड की एनर्जी है वो यहाँ यही कहती है कि आपके जीवन में आप हर तरीके से कोशिश कर रहे हो कि लोगों के साथ भी आपके तनावपूर्ण संबंध या रिश्ते ना बने। आप कोशिश कर रहे हो कि लोगों के साथ मेरी वफादारी, लॉयल्टी ना टूटे, लोगों के साथ मेरे अच्छे रिश्ते पहले भी थे, अभी भी होने चाहिए। ये आपके बैलेंस हमेशा रखने, रखने की कोशिश आपकी हो रही है। वर्क प्लेस के थ्रू भी आप अपनी कैरियर नहीं एस्टेब्लिश हो रही है, नहीं ठीक हो रही है, फिर भी ठीक करने की कोशिश आप कर रहे हो। यहाँ आप अपनी मेंटली और हेल्थ वाइज परेशानियाँ से जूझ रहे हो। आपकी हेल्थ भी अभी ठीक ठाक ही है, बहुत ज़्यादा अच्छी है यहाँ नज़र नहीं आ रहा है। आपकी हेल्थ कभी-कभी ख़राब हो रही है, इसके साथ भी आप अच्छी करने की कोशिश कर रहे हो और ख़ुद के ऊपर भी ध्यान दे रहे हो, खान पान के ऊपर भी आपका फोकस है। तो यहाँ ये जो कार्ड है वो यहाँ यही दिखाते हैं कि आपके लिए किसी भी तरह की आप साजिश का शिकार नहीं बने हुए हो और कोई आपके लिए साजिश नहीं कर रहा है। यहाँ नेगेटिव कर्मा की साइकिल एक इमोशनली, मेंटली, हेल्थ वाइज चल रही है, जिसके साथ आपको इससे बाहर निकलने की कोशिश करनी है। नेगेटिव कर्मा की साइकिल से किसी भी तरह बाहर निकलने की कोशिश करोगे तो वक्त कम हो जाएगा और आप जल्दी से इस नेगेटिव कर्मा की साइकिल से निकल जाओगे। वरना आप ऐसे ही बैठे रहोगे कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो ऐसे ही सब कुछ ठीक होने वाला नहीं है, क्योंकि जब तक ये नेगेटिव कर्मा की जो साइकिल की जितने भी साल होंगे उतने साल वो लेंगे, लेकिन आप सालों को कम करना चाहते हो तो इससे बाहर निकलने की कैसे भी करके कोशिश करोगे तो कम साल हो जाएंगे और आप बाहर निकल भी जाओगे। ये आपके लिए है। यहाँ लास्ट कार्ड आपके लिए आया है अनफिनिश्ड सिम्फनी। इसका मतलब भी यहाँ यही होता है कि आप अपने जीवन में पूरे तरीके से व्यवस्थित हो, आप कहीं से भी गलत नहीं हो। यहाँ सिर्फ नेगेटिव कर्मा की साइकिल है जिसके चलते आपको अभी थोड़ा सहना पड़ रहा है, थोड़ा बहुत ज़्यादा अपने तरीके से कोशिश कर रहे हो फिर भी आपके काम नहीं बन रहे, इसके लिए शांत बने रहिए। अभी आपको पेशेंस रखना है, कमज़ोर नहीं पड़ना है, अपने आप को हिम्मती बनाना है और अपना कॉन्फिडेंस लेवल को ठीक ठाक रखना है, डाउन नहीं करना है। मैंने कहा ठीक ठाक रखना है।
यहाँ आपके लिए इस वजह से ही सन की पोजीशन लास्ट में आई है कि नेगेटिव कर्मा की साइकिल से आप लड़ोगे, इससे बाहर निकलने की कोशिश करोगे तो आपके जीवन में जो आप पॉजिटिव इंसान हो तो पॉजिटिव ही सारी चीज़ें आपको मिलेगी, तो ये सारी पॉजिटिविटी आपको मिलेगी। यहाँ भी लास्ट कार्ड सोलमेट है, इसका मतलब भी यही होता है कि सब कुछ व्यवस्थित है, सिर्फ नेगेटिव कर्मा से बाहर निकलने की कोशिश करनी है आपको। यहाँ आपने वाइट क्रिस्टल स्टोन चूज़ किया है, इसका मतलब भी यही होता है कि आपके जीवन में किसी भी तरह आपके लिए किसी भी प्रकार की साजिश नहीं हो रही है और आप साजिश का शिकार नहीं बने हुए हो। आपके लिए कोई साजिश कर ही नहीं सकता है क्योंकि आपके रिश्ते सभी के साथ अच्छे हैं और बहुत ही ज़्यादा बैलेंस है, मेंटेन है। लोगों के साथ जब बातचीत करनी हो तब अच्छी तरीके से बातचीत करते हो या अपने आप में ही डूबे रहते हो, अपने आप को लेकर ही ज़्यादा सोचते हो, अपनी फैमिली को लेकर ही ज़्यादा सोचते हो। इतना ज़्यादा लोगों के बीच में इंटरफेरेंस करना आपको पसंद नहीं है। आपने जीवन से बहुत कुछ सीखा है, इस वजह से लोगों के साथ इतनी ज़्यादा खींचतान या खिटपिट नहीं करते हो। शांत हो आप और अपनी परिस्थितियों को शांत हिसाब से चलाना आपको आता है। अभी आपकी परिस्थितियाँ आपके मुताबिक नहीं है, इस वजह से आपको लगता है कि किसी ने मेरे लिए कोई साजिश की है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ आप साजिश का शिकार नहीं बने हुए हो। आपको सिर्फ नेगेटिव कर्मा के साइकिल से जल्दी बाहर आना है, वो आपके हाथ में है। ये है reading. Do like, share, subscribe and comment. Love you, bye. Hi everyone, अब जिस किसी ने पाइल टू चूज़ की है ऑरेंज स्टोन, तो चलिए देख लेते हैं कि क्या आप अभी किसी साजिश का शिकार बन रहे हो। यूनिवर्स डिवाइन पाइल टू जिस किसी ने भी चूज़ की है, बताइए क्या वो अभी कोई साजिश का शिकार बन रहे हैं। Universe divine pile two, six of swords, nine of pentacle, ten of pentacle, strength, ace of cup, और देखते हैं the high priestess, the moon, temperance, eight of cup. Universe last में एट ऑफ कप क्यों है? Queen of swords. Bottom to deck हमारे पास है सेवन ऑफ वैंड्स। यहाँ से देखते हैं universe divine pile two, Message in a bottle, orphanage, happy happy, poison. Bottom to deck हमारे पास है और लेकर। तो आपका मानना है कि किसी ने मेरी जीवन में एक हंसी खुशी भरी लाइफ में कोई टांग अड़ा रहा है, ये आप ही सोच रहे हो, आप ही के विचार आ रहे हैं। तो यहाँ आपकी एनर्जी को लेकर मैं आपको कहना चाहती हूँ, आपकी एनर्जी मैं आपको बताऊँगी, वो आपसे रेजोनेट होती है तो वो आपकी ही, ये आपकी ही रीडिंग है, ओके। तो यहाँ आप अपने जीवन में एक पैसों से सद्धर इंसान हो। पैसों से सद्धर होने का मतलब होता है कि आपके पास बहुत कुछ है जिससे आपके जीवन बहुत ही अच्छा और व्यवस्थित चल रहा है। बहुत कुछ है का मतलब है कि कम है लेकिन सब कुछ है आपके जीवन में, और सब कुछ है। सब कुछ है का मतलब होता है सारी चीज़ें आपके पास है, सारी अच्छी Situation है आपके जीवन में बन रही है, बहुत सारे लोग आपको सपोर्ट कर रहे हैं। इसको कहते हैं सब कुछ है, कम है लेकिन सब कुछ है। और धीरे धीरे आपके जीवन में बहुत ही ज़्यादा बढ़ोतरी भी हो रही है, जिसके चलते आपके जीवन में किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं है। लेकिन अभी हाल फिलहाल हमारा सवाल भी यही है कि क्या आप अभी किसी साजिश का शिकार बन रहे हो? तो अभी की Situation की बात की जाए तो अभी आपके दिमाग में कुछ चल रहा है। आपके लिए फर्स्ट कार्ड आया है सिक्स ऑफ सॉर्ड। इसका मतलब ये होता है कि आप बहुत कुछ सोच रहे हो, कुछ तो है जो मेरी आंखों से छूट रहा है। बार बार आप सोचने की कोशिश करते हो लेकिन वो सामने नहीं आ रहा है, इसके लिए आप परेशान हो और बहुत ज़्यादा एक गति में स्पीडली सोच रहे हो कि वो क्या है, वो क्या है जिसको मेरे मुझसे छूटा जा रहा है और मैं उसके लिए कुछ कर नहीं पा रहा हूँ। और आप फिर से अपनी चीज़ों में बिज़ी हो जाते हो और फिर से उस बात को भूल जाते हो और फिर से आपको वो एक आप इत्मीनान से बैठे हुए होते हो तो आपको फिर से याद आता है कि कुछ तो बात है। अभी की परिस्थितियों में वो बात नहीं है जो पहले बात थी। इसका मतलब ये होता है कि पहले आपके जीवन में एक बहुत अच्छी तरीके से स्टेबिलिटी आ रही थी, बढ़ोतरी हो रही थी, इनकम हो रही थी, अच्छी खासी आपके जीवन अच्छा चल रहा था और इसमें किसी भी तरह की बीच में इंटरफेरेंस नहीं आ रही थी। यानी कि बीच बीच में जो अभी परेशानी आ रही है, प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है, वो पहले नहीं आती थी, अब क्यों आ रही है? ऐसा क्या हो गया है? ऐसी कौन सी चीज़ नर्त रूप हो रही है जो मुझे अभी नुकसान हो रहा है? पहले तो ऐसा नहीं होता था। पहले तो मेरी लाइफ बहुत ही स्मूथ तरीके से चल रही थी, जिसमें एक वर्क प्लेस के थ्रू भी लोगों का सपोर्ट भी था, अच्छी इनकम भी आ रही थी, अच्छे पैसे भी आ रहे थे, सभी तरीके से फैमिली में भी किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही थी, सब कुछ बढ़िया और अच्छा ही चल रहा था। लेकिन अब क्यों ऐसा है?
अब अभी क्यों मेरी लाइफ में कुछ प्रॉब्लम है छोटी छोटी आ रही है जिसको मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, इस तरह की आपकी सोच है अभी। तो यहाँ मैं यही कहना चाहती हूँ कि आप कहीं ना कहीं अपसेट हो, थोड़ा बर्डन महसूस कर रहे हो, भार लग रहा है आपको माथे में, यानी कि आपको थोड़ा सर भारी हो रहा है, आपको समझ में नहीं आ रहा है। और ये मून की एनर्जी आप ही की है कि आपको पॉजिटिव सोच के साथ नेगेटिव सोच बन रही है, नहीं चाहते हुए भी बन रही है। इसके लिए आपको यहाँ मैं यही कहूँगी कि सच है ये कि आपके जीवन में अभी कुछ ना कुछ इंटरफेरेंस हो रहा है, किसी भी तरह की छेड़खानी हो रही है, किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपके जीवन में क्रिएट हो रही है, परेशानियाँ आ रही है, पहले नहीं आती थी अब क्यों आ रही है, ये आपका जो क्वेश्चन है वो सच है। सच में आपके लिए अभी किसी भी तरह की साजिश हो रही है और ये साजिश जो हो रही है जिसके चलते आपके लिए जो कार्ड आए हैं वो यही है कि पहले मेरे जीवन में जो खुशियाँ थी उसमें क्यों अब प्रॉब्लम आ रही है, इसमें क्यों अब बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही है। तो यहाँ आपके लिए साजिश बिल्कुल हो रही है। इस वजह से आपके लिए जो साजिश हो रही है इसके लिए मैं कहना चाहती हूँ कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपके वर्क प्लेस के थ्रू भी साजिश हो रही है, जिसके चलते आपके पैसों में जितनी एक बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होनी चाहिए या बहुत अच्छे पैसे आने चाहिए या आपके काम जैसा भी हो रहा है उसमें जो पहले जो आ रही थी बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी आ रही थी, एक बहुत ही ज़्यादा पॉसिबिलिटी बन रही थी पैसों को लेकर, वो अभी नहीं बन रही है और कम बन रही है, जिसके चलते आपको सोचने के लिए मजबूर किया है। यहाँ इमोशनल वाइज चीज़ों में प्रॉब्लम आ रही है। इसका मतलब ये होता है कि घर में किसी की तबीयत ख़राब हो रही है, आप इमोशनल रिश्तों में आगे बढ़ना चाहते हो, पहले उनके साथ स्मूथ रिश्ते थे आपके आसपास के लोगों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, लेकिन अभी उनके साथ थोड़ी एक बहुत ही हलचल हो रही है, बहुत ज़्यादा एक नोकझोंक के तौर पर भी कुछ ना कुछ बातें हो रही है, जिसके चलते आप सोच में पड़ गए हो कि ऐसा क्या हो गया है जिसके चलते मेरी लाइफ में इस तरह से ये सब कुछ हो रहा है। तो यहाँ मैं आपको कहना चाहती हूँ कि हाँ, आपके लिए साजिश हो रही है, आप साजिश का शिकार बने हुए हो, जिसके चलते आपकी लाइफ जो पहले स्मूथ चल रही थी उसमें कोई बार बार टांग अड़ा रहा है, इंटरफेरेंस कर रहा है और आपके जीवन में छेड़खानी कर रहा है। और ये जो पर्सन है वो आपका बिल्कुल भी अच्छा नहीं चाहता है, वो बस यही चाहता है कि आपके जीवन में ये जो पॉजिटिविटी है उसको मैं छीन लूँ, आपके जीवन में जो भी आ रहा है वो नहीं आना चाहिए।
आपके जीवन में ये जो सारी खुशियाँ हैं वो तो मैं छीन कर ही रहूँगा, क्योंकि यहाँ जो कार्ड आया है वो लास्ट है लेगो। इसका मतलब भी यही होता है कि ये जो साजिश करने वाला इंसान है वो आपकी कोशिशों को नाकाम करने की कोशिश कर रहा है। मतलब आप कोशिशों में पास नहीं होने चाहिए, सफल नहीं होने चाहिए, आपको जो मिल रहा है वो नहीं मिलना चाहिए। तो यस, आपके लिए साजिश हो रही है और यहाँ जो साजिश हो रही है वो कौन है वो भी आ रहा है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी कि कोई एक इंसान है जो अपने आप को बहुत ज़्यादा ऊंचा मानता है और आप आप सभी को, आपकी फैमिली के सभी लोगों को वो कंट्रोल करने की कोशिश करता है। यानी कि मेरी बात ही सुननी चाहिए, मैं जो कहूँ वही सच है, सभी को मेरी बात माननी चाहिए, इस तरह का इस पर्सन का स्वभाव है। चाहे वो कितना भी अच्छे तरीके से बनने की कोशिश कर रहा हो, लेकिन उनकी बात नहीं सुनी जाती है तो उनको बहुत गुस्सा आता है और अकेले में वो बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है कि मेरी बात आज सुनी क्यों नहीं गई, मेरी बात क्यों नहीं मान रहे हैं लोग। तो उनको बहुत गुस्सा आता है, वो अपने आप को महान समझता है, समथिंग समझता है। ये जो पर्सन है वो सच में बहुत ज़्यादा मगरूर है, अपने आप में बहुत ज़्यादा अहंकारी है और ये इंसान यही चाहता है कि पहले जैसे मेरी बात सुनी जाती थी वैसे अभी भी सुनी जानी चाहिए। जब तक उनकी बात नहीं सुनते हैं आप, तब तक वो आपके जीवन में टांग अड़ाते रहेंगे, बार बार वो आपके लिए साजिश करते रहेंगे। ये फीमेल भी हो सकती है, मेल भी हो सकता है, वो आप देख लीजिए। लेकिन ये जो पर्सन है वो कंट्रोलिंग है, वो बाहरी तौर पर बहुत अच्छा दिखाता है कि मैं आपके साथ खड़ा हूँ, मैं आपके साथ अच्छे तरीके से रह, सब कुछ वो अच्छा अच्छा दिखाएगा, लेकिन उनकी बात नहीं सुनी जाए तो उनको बहुत गुस्सा आता है। ये इंसान बहुत गुस्से वाला है, इतना याद रखो। और इसी के चलते आपके जीवन में बार बार ये प्रॉब्लम आ रही है और आपके लिए साजिश हो रही है। तो यहाँ आपने ऑरेंज स्टोन चूज़ किया है, इसका मतलब भी यही होता है कि यहाँ यहाँ आपके लिए सच में साजिश हो रही है और बार बार साजिश हो रही है, क्योंकि ये पर्सन चाहता है कि उनकी बात सुनी जाए, वो जो कहे वही सब कुछ होना चाहिए। आपके घर में, आपके घर में कुछ उनके हिसाब से नहीं होता है तो उनको बहुत गुस्सा आता है, वो अपने आप को बहुत ज़्यादा समथिंग समझते हैं। तो ये जो पर्सन है वो आपके लिए कभी भी कुछ भी अच्छा नहीं सोचते हैं, वो अपनी खुशी को लेकर ही हर पल सोचते हैं। इसी, इस इंसान को किसी से कोई भी मतलब नहीं है और आपके, आप सच में साजिश का शिकार बने हो, क्योंकि पहले आप सभी बातें उनके साथ शेयर करते थे, लेकिन अभी आपने उनके साथ सारी बातें शेयर करना बंद कर दिया है। इस वजह से भी उनको पसंद नहीं आ रहा है। पहले आप उनके साथ इमोशनली जुड़े हुए थे, लेकिन अब आप उनके साथ इमोशनली जुड़े महसूस नहीं करते हो। अब आप अपने पार्टनर को ज़्यादा बताते हो या अपने एक बच्चों को ज़्यादा बताते हो। तो यहाँ जो भी है ये जो इंसान है उनका बस यही मानना है कि उनकी बातें सुनी जानी चाहिए। इस वजह से आपके लिए साजिश हो रही है और ये बार बार आपके जीवन में प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है जिससे आपके काम ही ना बने। और उनको तो बहुत मज़ा आता है क्योंकि वो खुद के बारे की खुशी में ही सोचती है, आपकी खुशी से उनको किसी भी तरह कोई भी लेना देना नहीं है। ये है reading. Do like, share, subscribe and comment. Love you, bye. Hi everyone, अब जिस किसी ने पाइल थ्री चूज़ की है ब्लू स्टोन, तो चलिए देख लेते हैं कि क्या अभी आपके लिए किसी साजिश का शिकार आप बने हो, बन रहे हो। पाइल थ्री जिस किसी ने भी चूज़ की है, बताइए यूनिवर्स क्या वो अभी किसी साजिश का शिकार बन रहे हैं। आपके लिए स्टार पॉपअप हुआ है। Universe divine, pile three, five of pentacle, three of wands, strength, the hangman, seven of cup, nine of swords, six of cup, the tower, the hermit. Bottom to deck हमारे पास है दी हाई प्रीस्टेस। आपके कार्ड तो ऐसे ही आना चाहते हैं, शांत रहिए। Universe divine, pile three, imagine, unfinished symphony, yang, co create. Bottom to deck हमारे पास है ऑब्जर्वर। ओके, तो यहाँ क्या अभी आप किसी साजिश का शिकार बन रहे हो? यहाँ आपको मैं आपकी एनर्जी बताऊंगी कि आप किस तरह के पर्सन हो, वो आपसे रेजोनेट होता है तो फिर ये आप ही की पाइल है। ओके, तो यहाँ आपकी बात की जाए तो आपने अपने जीवन में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया है। स्ट्रगल का सामना करते हुए अपने जीवन को बेहतर बनाने की आपकी कोशिश लगातार होती रही है।
फिर भी अभी भी आपके जीवन में स्ट्रगल ख़त्म नहीं हो पाया है। आपने पहले जितना आपके पास नहीं था अभी बहुत अच्छा है, लेकिन अभी भी आप चाहते हो कि मुझे और ज़्यादा बेटर इंसान बनना है, यानी कि अभी भी मुझे जो कुछ भी मिल रहा है उससे भी ज़्यादा मिलना चाहिए, इस तरह की आपकी सोच है। तो अभी भी आप बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हो, बहुत ज़्यादा अपने लिए कोशिशें कर रहे हो, अपनी फैमिली के लिए कोशिश कर रहे हो, आपके लिए सब कुछ मुमकिन है, इस तरह की आपकी सोच है। यहाँ आपकी सोच अपनी फैमिली को लेकर बहुत ज़्यादा केयरिंग है, प्रोटेक्टिव है, थोड़े पॉजिटिव भी हो, अपने लोगों के लिए, अपने लोगों को खोने से डरने वाले इंसान हो आप। बहुत ज़्यादा आपको डर लगता है, इनसिक्योरिटी कभी-कभी फील होती है कि कहीं कोई मेरा इंसान खो ना जाए, इसके चलते आप बहुत ज़्यादा उनका केयर करते हो, ध्यान देते हो और उनको किसी भी तरह की आपत्ति ना आए, प्रॉब्लम ना आए, इसका भी आप ख्याल रखते हो। आपके अपने सपने बहुत सारे हैं, जिसके चलते मैंने जो आपको आगे कहा कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करने में यकीन रखते हो, अभी भी आपकी स्ट्रगल चल ही रही है। आपको और ज़्यादा अपने जीवन में बहुत कुछ अच्छा अच्छा पाना है, बहुत अच्छी और खूबसूरत और बेहतरीन लाइफ बनानी है। इसके लिए अभी भी आपके प्रयास, आपके एफर्ट्स, आपके प्रयत्न, आपकी कोशिशें बरकरार हो रही है। यहाँ आप शांति से बैठे रहने वाले इंसान बिल्कुल भी नहीं हो। आपको लगता है कि अभी मुझे ये करना चाहिए तो आप बहुत ही एक्टिव पर्सन हो, जिसके चलते आपको जो लगता है वो करके ही रहते हो। यहाँ ये जो मैंने आपको एनर्जी बताई है, जिसके हिसाब से आप अभी भी अपने जीवन में आगे बढ़ रहे हो, कोशिशें कर रहे हो, तो हमारा यहाँ सवाल है कि क्या अभी आपके आप एक साजिश का शिकार बन रहे हो? आपकी एनर्जी मैंने आपको बताई है, आप कभी भी डरते नहीं हो, घबराते नहीं हो, कोशिश करने में बिलीव रखते हो, जिसके चलते आपकी कोशिशों के हिसाब से आपको सब कुछ मिल भी रहा है। लेकिन यहाँ आपके लिए मैं एडवाइस ही कहना चाहती हूँ साजिश के तौर पर कि आप कभी-कभी बहुत ज़्यादा अपने लोगों के लिए इनसिक्योर हो जाते हो और कब भूल जाते हो कि आपके अपने लोग भी कभी-कभी आपको धोखा दे सकते हैं। वो यहाँ आ रहा है, इस वजह से मैं आपको कह रही हूँ कि हाँ, आप अपने लोगों को बहुत प्यार करते हो, उनके लिए बहुत कुछ करना चाहते हो, लेकिन उसी में से कोई इंसान आपके लिए अच्छा नहीं भी चाहता हो तो उनसे थोड़ा बचकर रहेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि वो आपके लिए साजिश कर सकती है। अभी उन्होंने किसी भी तरह की साजिश नहीं की है, लेकिन आप उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं हो, वो यहाँ आ रहा है। तो आप बहुत ज़्यादा अपने लोगों को प्यार करते हो और उनके ऊपर आंख बंद करते हुए विश्वास करते हो, तो वो तो भूल ही जाओ। आप आंख बंद करके हुए भरोसा करते हो, वो आपकी एक मर्ज़ी है, लेकिन आपको ध्यान रह-, रहना चाहिए, आपको अलर्टनेस की पोजीशन में रहना चाहिए, अवेयरनेस में रहना चाहिए, जिससे कोई आपको विश्वासघात ना कर सके, कोई आपको जीवन को ख़राब ना कर सके, इसके लिए आपको ध्यान देने के लिए कहा जा रहा है। यहाँ आपके लिए किसी भी तरह की साजिश होती हुई नज़र बिल्कुल भी नहीं आ रही है। आप अपने जीवन में बहुत कुछ जो पा रहे हो वो आपकी मेहनत से ही पा रहे हो, इस वजह से सब कुछ आपके जीवन में आ रहा है। और मैंने कहा आप किसी से भी डरते नहीं हो, इस वजह से कोई आपके लिए साजिश तो नहीं कर सकता है, लेकिन आपके अपने लोग आपको धोखा दे सकते हैं, वो मैंने आपको एडवाइस दे दी है। तो आप अपने लोगों के ऊपर हंड्रेड परसेंट भरोसा कभी भी मत करना, सिर्फ नाइन्टी नाइन परसेंट ही भरोसा करना, वन परसेंट बिल्कुल भी भरोसा नहीं मत करना, क्योंकि आपके जीवन में आप जो अपने सपने पूरे कर रहे हो, बहुत अच्छी स्टेबिलिटी ला रहे हो, अपने जीवन को बहुत फ्रूटफुल और अमेजिंग बना रहे हो, जिसके लिए आपकी अपने एफर्ट और आपकी मेहनत से आपने ये सब कुछ पाया है। आपके अपने लोग सिर्फ आपके साथ खड़े रहे हैं क्योंकि आपके अपने लोग आपकी हिम्मत है, वो आप जानते हो, लेकिन आपके अपने लोगों को आप उनमें से कोई किसी को आप बिल्कुल भी पसंद नहीं हो, वो उनकी मर्ज़ी है। तो आपको ध्यान रखना है, आपको बस यहाँ आप ये जो ध्यान रखोगे तो आपके लिए कोई भी साजिश नहीं कर सकता है, वरना यहाँ तो सब कुछ ठीक है आपके जीवन में और अभी आप किसी भी तरह की साजिश का शिकार नहीं बने हुए हो। और यहाँ जो आपकी फर्स्ट एनर्जी आई है फाइव ऑफ पेंटिकल और नाइन ऑफ सॉर्ड, वो आपकी पास्ट की एनर्जी की है कि आपने अपने जीवन में स्ट्रगल करते हुए बहुत कुछ खोया भी है और पाया भी है, जिसके चलते आपके लिए अपने लोग अब बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं, बहुत ज़्यादा खास है, स्पेशल है, जिसको आप खोना नहीं चाहते हो। यहाँ आपके लिए क्रो क्रिएट का लास्ट कार्ड आया है। इसका मतलब ये होता है कि भविष्य में आपके लिए कोई साजिश हो सकती है और आप साजिश का शिकार बन सकते हो, और वो भी परमानेंट। परमानेंट का मतलब होता है कि आपका सब कुछ खो भी सकता है। तो इसके ऊपर थोड़ा ध्यान दो। आप बहुत ज़्यादा जुनूनी हो, पैशनेट हो, डिटर्मिनेशन भी अच्छा है, ये सारी आपकी मेहनत कहीं पानी में ना चली जाए, इसका आपको ध्यान रखना है, क्योंकि भविष्य में आपके लिए सच में आप साजिश का शिकार बनने वाले हो। बनने इसको रोकने के लिए आपके लिए एक ही एडवाइस है कि आपको किसी के ऊपर ज़्यादा भरोसा नहीं करना है, वरना आप ही खुद डूब सकते हो। इतना ध्यान रखो। यहाँ अभी तो आपके लिए किसी भी तरह की कोई भी साजिश नहीं हो रही है। यहाँ आपने ब्लू स्टोन चूज़ किया है, इसका मतलब ये होता है कि आपको लगता है कि आप जैसे हो वैसे आपके लोग भी हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। आप जैसे हो वैसे आपके लोग नहीं हैं, क्योंकि वो मेहनत नहीं कर रहे हैं, वो आप में सहभागी नहीं हो रहे हैं। आप उनको बहुत कुछ दे रहे हो, उनको तो सिर्फ मिल रहा है, उनको मेहनत क्या है, मेहनत कैसे होती है, किस तरह से करनी होती है, वो सब कुछ बिल्कुल भी नहीं पड़ता है। उनको तो सब कुछ मुफ्त में मिल रहा है, तो वो क्यों आगे ज़्यादा सोचे। इसको समझो। तो आपका अल्टीमेट विश्वास बहुत ज़्यादा है, तो इसके लिए आप खुद ही जिम्मेदार होंगे आपकी ख़राब परिस्थितियों के लिए।
इस वजह से मैं यहाँ आपको कहना चाहती हूँ कि आप अपने आप के लिए भरोसा, आप खुद के ऊपर भरोसा रखें और किसी के ऊपर ज़्यादा भरोसा मत रखिए, क्योंकि आप जिनके ऊपर ज़्यादा भरोसा रखोगे वही इंसान आपको बहुत बड़ा दुख दे सकता है। इसको समझो। इस वजह से मैंने आगे से ही आपको बता दी है, बता दिया है कि आपके लिए आगे साजिश हो सकती है। चाहे आप किसी भी उम्र के इंसान हो, आप स्ट्रगल से बाहर आए हो, आपने स्ट्रगल देखा है, अभी आपके पास धीरे धीरे सब कुछ आ रहा है, आपकी स्पीड बढ़ रही है, वो अच्छी बात है। इस वजह से आपके लिए हाई प्रीस्टेस और ऑब्जर्वर का कार्ड आया है। आपको बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व करना चाहिए कौन आपके लिए अच्छा है, कौन आपके लिए अच्छा नहीं है। आपके अपने लोगों को, आप जितने लोगों को बहुत प्यार करते हो उनके ऊपर भी ध्यान देना चाहिए कि कहीं कोई इंसान उसी में से आपको कहीं धोखा ना दे जाए, तो सभी के ऊपर ध्यान दो। यहाँ हाई प्रीस्टेस की एनर्जी आपके लिए ही है कि कहीं आपने ज़रा सी भी चूक की तो धड़ाम से नीचे गिर सकते हो, वो आपके हाथ में है कि आप कितना चौकन्ने रहते हो, कितना फोकस रहते हो। ये है reading. Do like, share, subscribe and comment. Love you, bye.